सोनू एक गरीब घर का लड़का था। उसे खेल कूद करना, दोस्त बनाना बहुत पसंद था, लेकिन उसके गांव में ज्यादातर अच्छे घराने के लोग रहा करते थे, जिस वजह से उन घरानों के बच्चे सोनू से दूर रहा करते थे। ऐसे ही एक दिन सभी बच्चे बगीचे में खेल रहे थे। सोनू भी वहां जाता है और उन बच्चों के साथ खेलने लगता है। तभी एक राहुल नाम का लड़का उसे धक्का करते हुए कहता है,
तेरी हिम्मत कैसे हुई हमारे साथ खेलने की? भूल गया क्या कि तू एक गरीब घर का लड़का है? तेरे तो पापा भी नहीं है इस दुनिया में, तो तू हमारे साथ नहीं खेल सकता।
अगर मैं गरीब हूँ तो क्या मैं तुम्हारे साथ खेल नहीं सकता? खेलने के लिए पैसों की ज़रूरत थोड़ी ना होती है। खेलने के लिए तो सच्चे मित्र की ज़रूरत होती है। तो क्या तुम मुझे अपना दोस्त बनाओगे?
अपनी शक्ल देखी है तूने? तू तो हम सब में सबसे ज्यादा गंदा और भिखारी नजर आता है। तुझे देख कर कोई खाना खाना छोड़ दे और तू बात करता है हमारे साथ खेलने की। <laughs>
हाँ हाँ सोनू, हमें तेरे साथ नहीं खेलना है। हमारे माता पिता भी यही बोलते हैं कि सोनू से दूर रहो, क्योंकि तू एक गरीब है और तेरे घर में किसी भी चीज़ की कोई सुविधा नहीं है। अगर तेरे कारण हमें कोई बीमारी लग गई तो हम क्या करेंगे?
लेकिन इस गांव में मेरा कोई दोस्त नहीं है। मुझे एक दोस्त की ज़रूरत है। मैं दूर दूर रहकर ही तुम्हारे साथ खेलूंगा। मैं तुम में से किसी को भी टच नहीं करूंगा।
अरे नहीं नहीं, अगर हमारे माता पिता ने हमें तुम्हारे साथ देख लिया तो वह हमें बहुत मारेंगे और हम नहीं चाहते कि तुम्हारी वजह से हमें मार पड़े। और हमारा समय बेकार मत करो, हमें खेलने दो। शाम होने वाली है, हमें घर भी जाना है अपने।
सुन लिया, यहाँ कोई भी तेरे साथ खेलना नहीं चाहता और ना तुझसे दोस्ती करना चाहता है, इसलिए अब से हमारा समय मत बर्बाद कर, चल भाग यहाँ से।
बेचारा सोनू उदास होकर वहां से जाने लगता है। उसे रास्ते में टमाटर का खेत नजर आता है। खेत बहुत बड़ा था। उस खेत में बहुत सुंदर लाल लाल टमाटर थे। सोनू खेत और टमाटर की खूबसूरती देखकर खुद को रोक नहीं पाया और उस खेत में जाकर खेत के सभी टमाटर को छूने लगता है और कहता है,
अरे तुम कितने सुंदर हो, लाल लाल गोल गोल। वैसे मेरा कोई दोस्त नहीं है, तो क्या तुम मेरे दोस्त बन सकते हो? मैं तुम्हारे साथ खेल सकता हूँ क्या टमाटर? पता नहीं भगवान ने हमें गरीब क्यों बनाकर भेजा है। अगर मेरे पापा भी जिंदा होते तो शायद हम भी अमीर होते, हमारे पास भी सारी चीज़ें होती, लेकिन भगवान ने तो मेरे पापा को बुला लिया अपने पास। शायद मेरे पापा बहुत अच्छे इंसान थे, इसलिए भगवान ने मेरे पापा को अपने पास बुला लिया। अच्छा टमाटर, अब मैं घर जा रहा हूँ, शाम होने वाली है, माँ घर पर चिंता कर रही होगी। मैं कल फिर से तुम्हारे पास आऊँगा और कल हम ढेर सारी बातें करेंगे। अपना ख्याल रखना टमाटर।
थोड़ी देर बाद सोनू वहां से अपने घर आ जाता है।
उसके हाथ पैर में बहुत मिट्टी लगी थी। मिट्टी देख उसकी माँ सुनीता कहती है, हे भगवान, ये क्या कर रखा है बेटा तूने? पूरे शरीर पर मिट्टी लगा रखी है। कहाँ पर खेलने गया था तू?
माँ, मेरा ना एक नया दोस्त बना है। मैं अपने दोस्त के साथ था, इसलिए मुझे थोड़ा सा समय लग गया। और आपको तो पता ही है खेत में कितनी सारी मिट्टी होती है, इसलिए मेरे हाथ पैरों में मिट्टी लग गई है।
अच्छा, तो आखिरकार मेरे बेटे के दोस्त बन ही गए। क्या नाम है तुम्हारे दोस्त का? जरा मुझे भी तो बताओ।
नाम तो मुझे भी नहीं पता माँ। जिस दिन मुझे उसका नाम पता चलेगा ना, उस दिन मैं आपको बताऊंगा उसका नाम। अभी तो फिलहाल हमारी दोस्ती हुई है।
अच्छा बाबा, ठीक है। जिस दिन नाम पता चल जाए उस दिन मुझे नाम बता देना उसका। अब चलो खाना वाना खा लो, बहुत समय हो चुका है। सोनू की माँ पानी से उसके हाथ पैर को धोती है और उसको बैठाकर खाना खिलाती है। खाना खिलाते वक्त सोनू की माँ बोलती है, याद है ना सोनू, मैंने तुम्हें क्या समझाया था कि तुम्हें पढ़ लिख कर एक कामयाब इंसान बनना है। खेलकूद अपनी जगह है, लेकिन पढ़ाई में कोई लापरवाही नहीं। स्कूल में जैसा टीचर कहती है तुम्हें वैसा ही करना है और कभी भी टीचर से झूठ मत बोलना, कभी भी अपनी टीचर से बदतमीजी मत करना। टीचर जो बोले वैसा तुम्हें समय से करना है।
हाँ माँ, पूरे क्लास में सबसे अच्छा स्टूडेंट हूँ मैं। टीचर मुझे बहुत प्यार करती है। वह कहती है सोनू पढ़ने में बहुत अच्छा है।
ये तो बहुत अच्छी बात है। चलो खाना खाकर पढ़ाई कर लो। ऐसे ही अगली सुबह सोनू स्कूल जाता है और वहां मन लगाकर पढ़ाई करता है। थोड़ी देर बाद सोनू के स्कूल की छुट्टी हो जाती है। सोनू अपने घर आ जाता है। सोनू को बार-बार अपने दोस्त टमाटर से मिलना था। सारा काम खत्म करने के बाद सोनू फिर से टमाटर के खेत में जाता है। इस बार टमाटर में कुछ और नए टमाटर भी उग गए थे। एक टमाटर सबसे अलग था। उस टमाटर के दो मुंह थे। ये देख सोनू उसी दो मुंह वाले टमाटर के पास जाता है।
अरे तुम तो बाकी टमाटर से बहुत अलग हो, तुम्हारे दो मुंह हैं। ये कैसा अलग टमाटर है? एक काम करता हूँ कि मैं तुम्हें अपने घर लेकर जाता हूँ। पूरे खेत में मुझे सिर्फ तुम ही पसंद आए हो। अब मैं तुम्हारे साथ ही खेलूंगा।
सोनू वो टमाटर तोड़कर अपने साथ उसको घर ले आता है। सोनू टमाटर को देखकर बहुत खुश होता है और कहता है,
तो अब बताओ तुम्हें मेरा घर कैसा लगा? हाँ, मेरा घर थोड़ा सा छोटा है, लेकिन मेरे घर में तुम्हारे लिए बहुत सारी जगह है, क्योंकि इस घर में सिर्फ मैं और मेरी माँ रहते हैं। आज से तुम भी मेरे घर में ही रहोगे।
तभी वो दो मुंह वाले टमाटर सोनू को देखकर मुस्कुराते हैं और कहते हैं, कैसे हो सोनू? वैसे मुझे तुम भी बहुत अच्छे लगे।
भले ही तुम्हारा घर छोटा है, लेकिन अब तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब मैं हूं ना तुम्हारे साथ। टमाटर को बोलता देख सोनू हैरान था।
अरे, तुम तो बोल सकते हो, तुम्हारी दो दो आंखें भी हैं, ये कैसा टमाटर है?
मैं एक जादुई टमाटर हूँ, इसलिए मेरे दो मुंह हैं। एक मुंह से मैं बोलता हूँ और दूसरे मुंह से मैं जादू करता हूँ।
जादू? कैसा जादू कर सकते हो तुम?
अच्छा, एक बात बताओ, तुम्हें खाने में सबसे ज्यादा पसंद क्या है?
मुझे खाने में सबसे ज़्यादा छोले भटूरे, मोमोज, पिज़्ज़ा और चॉकलेट, यह सब बहुत पसंद है, लेकिन मैं तो गरीब हूँ, इसलिए मैं यह सब नहीं खरीद सकता।
अब से तुम गरीब नहीं हो, अब से तुम मेरे दोस्त हो, इसलिए तुम्हारे पास अब किसी भी चीज की कोई कमी नहीं रहेगी। जादुई टमाटर अपनी जादुई शक्तियों से सोनू के पास खूब सारा उसका मन पसंदीदा खाना लाकर रख देता है। सोनू पेट भरकर खाना खाता है। तभी उसे अपनी माँ की याद आ जाती है और वह जादुई टमाटर से कहता है,
मैंने खाना तो खा लिया, लेकिन अपनी माँ को पूछा ही नहीं। मेरी माँ ने तो वही रूखी सूखी दाल चावल खाकर अपना पेट भरा होगा। मैंने यह सब खा लिया, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा।
तुम चिंता क्यों करते हो? मैं हूं ना तुम्हारे साथ। मैं तुम्हारी माँ के लिए भी खाना मांग देता हूँ। जादुई टमाटर सोनू की माँ के लिए भी खाना मंगवा देता है। सोनू वह खाना लेकर अपनी माँ के पास जाता है। इतना सारा पकवान देखकर सोनू की माँ कहती है, ये सब क्या है बेटा? इतना सारा पकवान तेरे पास कहाँ से आया? कहाँ से लाया है ये सब?
माँ, मैंने आपसे कहा था ना कि मेरा एक नया दोस्त बना है। आज मैं आपको अपने नए दोस्त से मिलवाना चाहता हूँ। यहाँ आ जाओ जादुई टमाटर।
तभी वहां पर उड़ता हुआ जादुई दो मुंह वाला टमाटर आ जाता है। जादुई दो मुंह वाला टमाटर देखकर सुनीता भी हैरान थी। सोनू अपनी माँ को सारी बात बता देता है, जिसके बाद सुनीता जादुई दो मुंह वाले टमाटर से कहती है, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया जादुई टमाटर, तुम्हारी वजह से ना मेरे बेटे को एक नया दोस्त मिल गया है। मैं अब चाहती हूँ कि तुम अब मेरे बेटे का ख्याल रखना। अरे आप चिंता मत करो, मैं सोनू के साथ साथ इस घर की भी रक्षा करूंगा। अब से आपको किसी भी चीज की कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। ऐसे ही अगले दिन सोनू सुबह सुबह स्कूल जा रहा था। बाकी सभी बच्चे स्कूल बस में बैठकर स्कूल जा रहे थे, तो वही सोनू पैदल स्कूल जा रहा था। तभी वहां पर जादुई टमाटर आ जाता है। जादुई टमाटर सिर्फ और सिर्फ सोनू को ही दिखाई दे रहा था। अरे सोनू, सारे बच्चे बस में बैठकर जा रहे हैं और तुम हो कि पैदल जा रहे हो।
अरे बस में जाने के लिए पैसे लगते हैं और मेरे पास पैसे नहीं हैं। मेरे घर में कमाने वाली सिर्फ मेरी माँ है और मैं अपनी माँ को ज़्यादा तकलीफ़ नहीं दे सकता, इसलिए मैं पैदल स्कूल जाता हूँ।
तुम तो बहुत समझदार हो। अच्छा, क्या तुम मेरी सवारी करना पसंद करोगे?
तुम्हारी सवारी?
जादुई टमाटर विशाल टमाटर का रूप ले लेता है और अपनी पीठ पर सोनू को बिठाकर स्कूल छोड़ देता है। अब से जादुई टमाटर समय से सोनू को स्कूल लेने आया जाया करता। ऐसे ही एक दिन सोनू की स्कूल से छुट्टी हो जाती है। सोनू बहुत उदास था। तभी वहां जादुई टमाटर आता है। सोनू को उदास देखकर जादुई टमाटर कहता है, अरे क्या हुआ, उदास क्यों हो? अब मेरे होते हुए भी तुम्हें उदास होना पड़े तो क्या फायदा मेरा?
अब तुम बताओ ना जादुई टमाटर, मैं क्या करूं? स्कूल में दो महीने की फीस नहीं गई है और अभी तो मेरी माँ के पास पैसे भी नहीं हैं। वह मेरी स्कूल की फीस कहाँ से जमा करेगी? अब अपनी माँ से कैसे बोलूं इस बारे में?
बस इतनी सी बात है, तुम चिंता मत करो, घर चलो, मैं तुम्हें बताता हूँ कि क्या करना है। जादुई टमाटर सोनू को अपनी पीठ पर बैठाकर घर ले आता है और घर आने के बाद जादुई टमाटर अपने दूसरे मुंह से खूब सारे पैसे निकालने लगता है और वह सारे पैसे सोनू की माँ को देते हुए कहता है, ये लो सोनू, मैंने तुम्हारी माँ को खूब सारे पैसे दे दिए हैं। अब इन पैसों की मदद से तुम्हारी माँ स्कूल की फीस भी जमा कर देगी, साथ ही अपनी ज़रूरत का हर सामान खरीद लेगी। अब से तुम्हें किसी भी चीज़ की कोई परेशानी नहीं होगी, क्योंकि मैं हूँ तुम्हारे साथ। मैं यहाँ तुम्हारी मदद करने आया हूँ। साथ ही अब तो तुम मेरे बेस्ट फ्रेंड बन चुके हो। अब मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया तुम्हारा जादुई टमाटर, तुमने हमारी बहुत मदद की है। तुम्हारी वजह से ही मैं हर बुरी सिचुएशन को अच्छे से हैंडल कर पा रही हूँ, वरना अकेले ये सब कुछ कर पाना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। सुनीता और सोनू दोनों हमेशा के लिए जादुई टमाटर को अपने पास ही रख लेते हैं। जादुई टमाटर भी खुशी-खुशी उनके साथ रहने के लिए तैयार हो जाता है। साथ ही दोनों माँ बेटे बहुत ही साधारण रूप से अपनी हर ज़रूरत को पूरा करते हुए अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं।